लोटस आयर्वेदर इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे ज्यादा ड्राइफूट खाने से हो सकती हैं यह पांच समस्याइं तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो हर मौसम में स्वास्त को बेतर रखने के लिए ड्राइफूट का सेवन करना फाइदे मन्द होता है सूखे में मिटाविन आईरन प्रोटीन कैल्सियम जैसे सरकारी पोसक जैसे जरूरी पोसक तत्तों से भरपूर होते हैं जो आपको हिल्दी रखने में महत्पूर भूम का निभाते हैं ड्राइफूट का सेवन करते समय इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कहीं आप अधिक मात्रा में ड्राइफूट का सेवन तो नहीं कर रहे हैं दरसल ज्यादा ड्राइफूट का सेवन आपके स्वास्त पर गलत अस कर दाल सकता है ज्यादा डाइफूट खाने से होने वाली स्वास्त समस्या है तो पहली है तेजी से बढ़ सकता है आपका बजन ज्यादय मात्रा में डाइफूट का सेवन करने से बजन तेजी से बढ़ सकता है डाइफूट में कैलोरी की मात्रा अधिक होती है इसलिए उन्हें अधिक खाने से बजन बढ़ सकता है बजन कंट्रोल लखने के लिए एक सीमित मात्रा में सुखे मेवों का सेवन करना चाहिए और रोजाना एक्सरसाइज और फिजिकल एक्टिविटीज करना चाहिए बिलोटिंग गैस की हो सकती है समस्या कुछ डाइफूट जैसे किस्मिस में फाइबर पिर्चुर मातरा में होता है बहुत अधिक फाइबर का सेवन करने से पेट में सूजन, गैस, कब्ज की समस्या हो सकती है डाइफूट का तासीर गरम होता है जो पेट से जुड़ी समस्याओं का कारण बन सकता है टाइब टू डाइबिटिस का खत्रा कुछ डाइब फूट में हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है जिसके अतरदिक सेवन से हाई बिलड सुगर का इस्तर बाढ़ सकता है और टाइब टू डाइबिटिस होने का खत्रा बाढ़ जाता है पोशक तत्तों में असुन्तुलन ज्यादा ड्राइब फूट का सेवन करने से आपके सरीर में कुछ पोशक तत्तों का असुन्तुलन हो सकता है जैसे अधिक बाढ़ खाने से सरीर में कैलसियम और मैगनिसियम के इस तर में असुन्तुलन हो सकता है इसलिए सर्दियों के मौसम में रोजाना मुठी वर सुखे मेवों का सेवन करें जिसमें बादाम, काजू, किसमिस, अक्रोट सामिलो अगर आप भी बड़ी मात्रा में ड्राइफूट का सेवन करते हैं तो इससे होने वाले साइड इफेक्ट से बचने के लिए सिमित मात्रा में ही ड्राइफूट का सेवन करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको काशा लगा कमेंट करके जूरू पताएं धन्यवाद